जय श्री कृष्ण, राधे राधे, श्री वल्लभाधीश की जय। आज भाद्रपद शुक्ल पंचमी शनिवार 11 September 2021 है। आज श्री चंद्रावली जी का उत्सव है। आइए आज के दिन की विशेषताएं एवं विशिष्ट भाव जानते हैं। आज श्री राधिका जी की परम सखी श्री चंद्रावली जी का उत्सव है। नील पीत के वस्त्र एवं ग्वाल पगा का श्रृंगार आज श्री जी को विशेष धराया जाता है। वर्ष भर में यह श्रृंगार आज ही धराया जाता है, जिसमें नीले अर्थात मेघ श्याम रंग के हाशिया वाले पीले रंग के पगा वस्त्र, पिछोड़ा और पिछवई धराई जाती है। पगा पर नीले रंग की बिंदी होती है। श्री विठलनाथ जी, गोसाई जी, श्री चंद्रावली जी का प्राकट्य स्वरूप है। चंद्रावली जी का उत्सव स्वामिनी जी के उत्सव की भांति मनाया जाता है। इस उत्सव को द्वितीय स्वरूपोत्सव या स्वरूपोत्सव भी कहते हैं। श्री चंद्रावली जी का जन्म आज के दिन व्रज में रिठोरा ग्राम में वृषभानु जी के ज्येष्ठ भ्राता श्री चंद्रभानु जी गोप के यहाँ माता सुखमा की कोख से हुआ था। आपका विग्रह सदा चौदह वर्ष चार मास और बीस दिन का माना जाता है। पुष्टि मार्ग में चंद्रावली जी दो स्थानों पर प्रत्यक्ष दर्शन देती है, व्रज के गोकुल में प्रभु श्री गोकुलनाथ जी के साथ और राजस्थान के कामवन में प्रभु श्री मदन मोहन जी के साथ आप विराजित है। बरसानी से दो किलोमीटर आगे रिठोरा गांव है। जब बरसाना से नंदगांव जाते हैं, बाईं तरफ रिठोरा गांव पड़ता है। वहां चंद्रावली सरोवर तथा श्री विठलनाथ जी की बैठक है। श्री चंद्रावली जी श्री राधा जी की चचेरी बहन थी। ये इतनी सुंदर थी कि जब रात को घर से बाहर निकलती थी तो चंद्रमा के प्रकाश का हरण कर लेती थी, ऐसा माना जाता है। इसीलिए भगवान श्री कृष्ण ने इनका नाम चंद्रावली रखा। इन्होंने महारास के समय प्रभु श्री कृष्ण को महारास में जाने नहीं दिया तथा अपने पास ही रोक कर रखा, जिससे महारास में विलंब हुआ। सभी सखियां गोपियां श्री कृष्ण के विरह में इस कारण रो रही थी। श्री राधा महारानी से गोपियों की दशा देखी नहीं गई। उन्होंने चंद्रावली सखी पर क्रोध किया और श्री जी ने उन्हें सखी रूप से ठुकरा दिया। पहले श्री राधा जी की नौ सखियां थी। चंद्रावली जी, ललिता, विशाखा, तुंग विद्या, चित्रलेखा, रंगदेवी, सुदेवी, चंपकलता, इंदुलेखा, ये नौ सखियां थी। अब चंद्रावली जी का नाम इन नौ सखियों में नहीं आता है, सिर्फ गोपियों में आता है। आपका स्वरूप गौर वर्ण है, अतः आज हाथी दांत के खिलौने और श्वेत वस्तुएं श्री जी के सम्मुख श्री चंद्रावली जी के भाव से धराई जाती है। इसी भाव से प्रभु श्री जी को आज विशेष रूप से गोपी वल्लभ अर्थात ग्वाल के भोग में मनोहर के लड्डू अर्थात इलायची जलेबी के लड्डू अरोगाए जाते हैं। आज से राधाष्टमी की चार दिवस की नौबत की बधाई बैठती है। श्री राधा श्री राधिका जी श्री कृष्ण की आह्लादनी शक्ति है। आह्लादिनी अर्थात आनंद देने वाली। राधा कृष्ण को आनंद देने के लिए उन्हीं से प्रकट हुई है। यह यही शुद्धाद्वैत है। अर्थात श्री कृष्ण के लिए राधा तत्व ही कृष्ण का सुख है। जिस प्रकार श्री कृष्ण मूल तत्व है, अन्य सभी भागवत स्वरूप श्री कृष्ण का ही अंश है, उसी प्रकार हम सभी भगवत जन श्री राधा जी का ही अंश है। हम सभी मूल में श्री राधा जी ही है। कीर्तन में भी कहा गया है, परम धन राधा नाम आधार, जाहे पिया मुरली में टेरत सुमिरत बारंबार। वेद मंत्र और जंत्र तंत्र में यही कियो निर्धार, श्री शुक प्रकट कियो नहीं याते जानत सार को सार। कोटि रूप धरे नंद नंदन तो न पायो पार, व्यास दास अब प्रगट ब्रखानत डार भार में भार। राधा का प्रेम निष्काम और निस्वार्थ है, वह श्री कृष्ण को समर्पित है। राधा श्री कृष्ण से कोई कामना की पूर्ति नहीं चाहती, वह सदैव श्री कृष्ण के लिए आनंद के, के लिए उद्यत रहती है। इसी प्रकार जब मनुष्य सर्वस्व समर्पण की भावना से कृष्ण प्रेम में लीन हो जाता है, तभी वह राधा भाव ग्रहण कर पाता है। श्री कृष्ण प्रेम का शिखर राधा भाव ही है, तभी तो श्री कृष्ण को पाने के लिए हर कोई राधा रानी का आश्रय लेता है। महाभाव स्वरूपा त्वं कृष्ण प्रिया वरीयसी, प्रेम भक्ति प्रदे देवी राधिके त्वान माम्यहम। कृष्ण इनकी आराधना करते हैं, इसीलिए ये श्री राधा है, और ये सदा कृष्ण की आराधना करती है, इसीलिए ये श्री कृष्ण की आराधिका अर्थात राधिका कहलाती है। व्रज की गोपियां और द्वारका की रानियां इन्हीं श्री राधा की अंश रूपा है। ये राधा और ये आनंद सागर श्री कृष्ण एक होते हुए भी क्रीड़ा के लिए दो हो गए हैं।
श्री राधिका कृष्ण की प्राण है। इन राधा रानी की अवहेलना करके जो कृष्ण भक्ति करना चाहते हैं, वह कृष्ण को कभी नहीं पा सकता है। स्कंद पुराण के अनुसार राधा श्री कृष्ण की आत्मा है। इसी कारण भक्तजन सीधी सीधी भाषा में उन्हें राधा रमन कहकर पुकारते हैं। पद्म पुराण में परमानंद रस को ही राधा कृष्ण का युगल स्वरूप माना गया है। इनकी आराधना के बिना कोई भी जीव परमानंद का अनुभव नहीं कर सकता है। आइए श्रीनाथ जी के आज के श्रृंगार के गुणगान करते हैं। आज की साज सेवा में श्रीनाथ जी में आज पीले रंग की मलमल की पिछवाई धराई जाती है, जो रुपहली जरी की तुई लेस और मेघ श्याम रंग के हाशिए अर्थात किनारी से सुसज्जित होती है। आज गादी, तकिया और चरण चौकी के ऊपर श्वेत बिछावट की जाती है। आज की वस्त्र सेवा में श्री जी को आज पीले रंग की मलमल का आसमानी रंग के हाशिया वाला पिछोड़ा धराया जाता है। दोनों वस्त्र रुपैली जरी की तुई लेस की किनारी से सुसज्जित होते हैं। आज ठाड़े वस्त्र लाल रंग के धराए जाते हैं। आभरण श्रृंगार सेवा में प्रभु श्री जी को आज वनमाला का अर्थात चरणारविंद तक का भारी श्रृंगार धराया जाता है। ठाकुर जी को आज सर्व आभरण माणक तथा जड़ाव स्वर्ण के धराए जाते हैं। प्रभु श्री जी के श्रीमस्तक पर पीले रंग का आसमानी रंग की किनारी और टिपकियों वाला ग्वाल पाग अर्थात ग्वाल पगा धराया जाता है और इस ग्वाल पगा के ऊपर चमकना टिपारा का साज धराया जाता है। टिपारा में मध्य में मोर शिखा, दोनों ओर दोहरा कतरा होता है, इसीलिए इन तीन साजों से मिश्रित यह साज टिपारा कहलाता है। इसके अलावा श्रीमस्तक पर बाईं ओर शीशफूल धराए जाते हैं। श्री जी प्रभु के श्रीकर्ण में आज जड़ाऊ मकराकृति कुंडल धराए जाते हैं। प्रभु श्री गोवर्धन नाथ जी के श्रीकंठ में श्वेत एवं पीले पुष्पों की थाग वाली दो सुंदर माला जी सुशोभित की जाती है। आज कली, कस्तूरी और वैजंती माला भी धराई जाती है। श्रीकंठ में टोडर भी धराया जाता है। प्रभु जी के श्रीहस्त में कमल छड़ी, सोने के वेणु जी और दो वेत्र जी धराए जाते हैं। इनमें से एक लाल मीना के और एक सोने के होते हैं। केल के साज में आज पटपीला एवं गोटी बाघ बकरी की आती है। अन्य सब सेवा नित्य क्रमानुसार प्रभु की होती है। आइए आज की राग सेवा, आज के कीर्तनों की चर्चा करते हैं। मंगला दर्शन में कीर्तन बधाई कुंवर लली का गायन होता है। राजभोग दर्शन में कीर्तन आज चंद्रभान के बधाई सुखमा कुखी अवतरी कन्या गरगर बाजत बधाई। नाम धर्यो चंद्रावली सुख निधि कोटिक चंद्र लजाने, भादो सुधि पांचे शुभ वासर अरुण हृदय रस माने। सुनि वृषभान नंद मन हर के देखी अनुपम शोभा, कृष्णदास गिरधर की जोरी देखत रतिपति लोभा।
आरती दर्शन में कीर्तन होता है, प्रकट भई शोभा त्रिभुवन की, श्री वृषभान गोप के आई, अद्भुत रूप देखी ब्रजवनिता, रीजी रीजी लेत बजाई बलाई। शयन दर्शन में कीर्तन होता है, आज वृषभान के आनंद, वृंदा विपिन विहारिणी प्रगति, श्री राधाजू आनंद कंद। और पोड़वे के कीर्तन में आज का कीर्तन है, धन्य रानी जसुमति ग्रह आवत गोपीजन, वासर ताप निवारण कारण, वर वरमवार कमल मुख निरखन। जय श्री कृष्ण, राधे राधे। आज के वीडियो में बस इतना ही। आप सभी को चंद्रावली जी के उत्सव की खूब खूब मंगल बधाई।